सबसे पहले मैं भगवान तिरुपति बालाजी के चरणों में नमन करता हूं। जिस पवित्र स्थान पर आप सभी उपस्थित हैं, वो भारत के श्रम और सामर्थ्य का साक्षी रहा है। मुझे विश्वास है इस कॉन्फ्रेंस से निकले विचार देश के श्रम सामर्थ्य को मजबूत करेंगे। मैं आप सभी को और विशेष रूप से श्रम मंत्रालय को इस आयोजन के लिए बधाई देता हूं। साथियों, इस पंद्रह अगस्त को देश ने अपनी आजादी के पचहत्तर वर्ष पूरे किए हैं, आजादी के अमृत काल में प्रवेश किया है। अमृत काल में विकसित भारत के निर्माण के लिए हमारे जो सपने हैं, जो आकांक्षाएं हैं, उन्हें साकार करने में भारत की श्रम शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका है। इसी सोच के साथ देश संगठित और असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले करोड़ों श्रमिक साथियों के लिए निरंतर काम कर रहा है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जैसे अनेक प्रयासों ने श्रमिकों को एक तरह का सुरक्षा कवच दिया है। ऐसी योजनाओं की वजह से असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के मन में ये भाव जगा है कि देश उनके श्रम का भी उतना ही सम्मान करता है। हमें केंद्र और राज्य के ऐसे सभी प्रयासों को पूरी संवेदनशीलता से एक साथ लाना होगा ताकि श्रमिकों को उनका अधिक से अधिक लाभ मिल सके। साथियों, देश के इन प्रयासों का कितना प्रभाव हमारी अर्थव्यवस्था पर पड़ा है, इसके साक्षी हम कोरोना काल में भी बने हैं।
Emergency credit line guarantee scheme, इसकी वजह से लाखों छोटे उद्योगों को मदद मिली है। एक अध्ययन के मुताबिक इस स्कीम की वजह से करीब डेढ़ करोड़ लोगों का रोजगार जाना था, वो नहीं गया, वो रोजगार बच गया। कोरोना के दौर में E P F O से भी कर्मचारियों को बड़ी मदद मिली। हजारों करोड़ रुपए कर्मचारियों को एडवांस के तौर पर दिए गए। और साथियों, आज हम देख रहे हैं कि जैसे जरूरत के समय देश ने अपने श्रमिकों का साथ दिया, वैसे ही इस महामारी से उबरने में श्रमिकों ने भी पूरी शक्ति लगा दी है। आज भारत फिर से दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ रही अर्थव्यवस्था बना है, तो इसका बहुत बड़ा श्रेय हमारे श्रमिकों को ही जाता है। साथियों, देश के हर श्रमिक को सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाने के लिए किस तरह काम हो रहा है, उसका एक उदाहरण ई श्रम पोर्टल भी है। ये पोर्टल पिछले साल शुरू किया गया था ताकि असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए आधार से जुड़ा नेशनल डेटाबेस बन सके। मुझे खुशी है कि इस एक साल में ही इस पोर्टल से चार सौ अलग अलग क्षेत्रों में काम करने वाले करीब अट्ठाईस करोड़ श्रमिक जुड़ चुके हैं। विशेष रूप से इसका लाभ कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को, प्रवासी मजदूरों को और डोमेस्टिक वर्कर्स को मिल रहा है। अब इन लोगों को भी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जैसी सुविधाओं का लाभ मिल रहा है। श्रमिकों में रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए ई श्रम पोर्टल को national career service, Aseem portal और उद्योग पोर्टल से, उद्यम पोर्टल से उससे भी जोड़ा जा रहा है। इस कॉन्फ्रेंस में उपस्थित आप सभी से मेरा आग्रह है कि नेशनल पोर्टल्स के इंटीग्रेशन के साथ साथ हम स्टेट पोर्टल्स को भी साथ में इंटीग्रेट करने पर जरूर काम करें।
इससे देश के सभी श्रमिकों के लिए नए अवसर खुलेंगे। सभी राज्यों को देश की श्रम शक्ति और प्रभावी लाभ मिलेगा। साथियों, आप सभी भली भांति जानते हैं कि हमारे देश में ऐसे कितने लेबर कानून रहे हैं जो अंग्रेजों के समय से चले आ रहे हैं। बीते आठ वर्षों में हमने देश में गुलामी के दौर के और गुलामी की मानसिकता वाले कानूनों को खत्म करने का बीड़ा उठाया है। देश अब ऐसे लेबर कानूनों को बदल रहा है, रिफॉर्म कर रहा है, उन्हें सरल बना रहा है। इसी सोच से उनतीस लेबर कानूनों को चार सरल लेबर कोड्स में बदला गया है। इससे हमारे श्रमिक भाई बहन न्यूनतम सैलरी, रोजगार की सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा और स्वास्थ्य सुरक्षा जैसे विषयों पर और सशक्त होंगे। नए लेबर कोड्स में इंटर स्टेट माइग्रेंट लेबर्स की परिभाषा को भी सुधारा गया है। हमारे प्रवासी श्रमिक भाई बहनों को one nation one ration card जैसी योजना से भी बहुत मदद मिली है। साथियों, हमें एक और बात याद रखनी है, दुनिया तेजी से बदल रही है। अगर हमने खुद को तेजी से तैयार नहीं किया तो फिर पिछड़ने का खतरा हो जाएगा। पहली, दूसरी और तीसरी औद्योगिक क्रांति का लाभ उठाने में भारत पीछे रह गया था। अब चौथी औद्योगिक क्रांति के समय भारत को तेजी से निर्णय भी लेने होंगे और उन्हें तेजी से लागू भी करना पड़ेगा। बदलते हुए समय के साथ जिस तरह नेचर ऑफ जॉब बदल रहा है, वो आप भी देख रहे हैं। आज दुनिया डिजिटल एरा में प्रवेश कर रही है। पूरा वैश्विक परिवेश तेजी से बदल रहा है। आज हम सब गिग जी आई जी और प्लेटफॉर्म इकोनॉमी के रूप में रोजगार के एक नए आयाम के साक्षी बन रहे हैं। ऑनलाइन शॉपिंग हो, ऑनलाइन हेल्थ सर्विसेज हो, ऑनलाइन टैक्सी और फूड डिलीवरी हो, ये आज शहरी जीवन का हिस्सा बन चुका है। लाखों युवा इन सेवाओं को, इस नए बाजार को गति दे रहे हैं। इन नई संभावनाओं के लिए हमारी सही नीतियां और सही प्रयास इस क्षेत्र में भारत को ग्लोबल लीडर बनाने में मदद करेंगे। साथियों, देश का श्रम मंत्रालय अमृत काल में वर्ष ट्वेंटी फोर्टी सेवन के लिए अपना विजन भी तैयार कर रहा है। भविष्य की जरूरत है flexible work places, work from home ecosystem. भविष्य की जरूरत है फ्लेक्सी वर्क आवर्स। हम फ्लेक्सिबल वर्क प्लेस जैसी व्यवस्थाओं को महिला श्रम शक्ति की भागीदारी के लिए अवसर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पंद्रह अगस्त को लाल किले से मैंने देश की नारी शक्ति की संपूर्ण भागीदारी का आह्वान किया है। नारी शक्ति का सही उपयोग करते हुए भारत अपने लक्ष्यों को और तेजी से प्राप्त कर सकता है। देश में नए उभर रहे सेक्टर्स में महिलाओं के लिए क्या कुछ और कर सकते हैं, हमें इस दिशा में भी सोचना होगा। साथियों, इक्कीसवीं सदी में भारत की सफलता इस बात पर भी निर्भर करेगी कि हम अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड का कितनी सफलता से उपयोग करते हैं। हम high quality skilled workforce create कर वैश्विक अवसरों का लाभ ले सकते हैं। भारत दुनिया के कई देशों के साथ migration and mobility partnership agreements भी साइन कर रहा है। देश के सभी राज्यों को इन अवसरों का लाभ मिले, इसके लिए हमें प्रयास बढ़ाने होंगे, एक दूसरे से सीखना होगा। साथियों, आज जब इतने बड़े अवसर पर हम सभी एकजुट हुए हैं, तो मैं सभी राज्यों से, आप सभी से कुछ और आग्रह भी करना चाहता हूं। आप सभी परिचित हैं कि हमारे बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हमारी वर्कफोर्स का अभिन्न अंग है।
उनके लिए जिस सेस की व्यवस्था की गई है उसका पूरा इस्तेमाल जरूरी है। मुझे बताया गया है कि इस सेस में से करीब अड़तीस हजार करोड़ रुपए अभी भी राज्यों द्वारा इस्तेमाल नहीं हो पाए हैं। ई एस I C Ayushman Bharat योजना के साथ मिलकर कैसे ज्यादा से ज्यादा श्रमिकों को लाभ पहुंचा सकता है, इस ओर भी हमें ध्यान देना होगा। मुझे विश्वास है कि हमारे ये सामूहिक प्रयास देश के वास्तविक सामर्थ्य को सामने लाने में अहम भूमिका निभाएंगे। इसी विश्वास के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे विश्वास है कि इन दो दिवसीय चर्चा में आप नए संकल्प के साथ, नए विश्वास के साथ देश की श्रम शक्ति के सामर्थ्य को बढ़ाने में सफल होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।